झालावाड़ जिले के मनोहर थाना कस्बे के निचला बाजार इलाके में 13 जून को रात आधा दर्जन नकाबपोश बदमाशों ने एक रिहायशी मकान की खिड़की को तोड़कर घर में रखे लॉकर से करीब 50 किलो चांदी के गहने चुरा लिए। घटना के बाद से ही आरोपियों की तलाश में जुटी पुलिस टीमों को अब सफलता मिली है। पुलिस ने वारदात में शामिल पारदी गिरोह के तीन सदस्यों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने आरोपियों के कब्जे से नकबजनी के दौरान चुराई गई चांदी के कुछ आभूषण समेत वारदात में काम ली गई कार भी बरामद की है। सारे मामले में मनोहर थाना प्रभारी अमरनाथ जोगी ने बताया कि तेरह जून को मनोहर थाना कस्बा के निचला बाजार इलाके के व्यापारी बनवारी महाजन के मकान के निचले कमरे से अज्ञात बदमाशों ने खिड़की तोड़कर करीब 50 किलो चांदी के आभूषण चुरा लिए थे। व्यापारी द्वारा ये आभूषण जरूरतमंद किसानों को नगद रुपए देकर गिरवी रखे गए थे। पीड़ित व्यापारी की शिकायत के बाद पुलिस ने घटनास्थल का मौका मुआयना किया और आरोपियों की धरपकड़ के लिए पुलिस अधिकारियों व जवानों के 50 सदस्यों की छह टीमें गठित की गई। जांच में जुटी टीमों ने करीब 300 से अधिक सीसीटीवी फुटेज खंगाले और साइबर सेल टीम को भी मदद में शामिल किया। वहीं पुलिस अन्य फरार बदमाशों की भी तलाश कर रही है।